Hello Friends, APNA KITCHEN me aapka swagat hai. आज मैं परवल आलू की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो इसके लिए मैं 200 ग्राम परवल ली हूँ, दो मीडियम साइज़ का आलू, तीन मीडियम साइज़ का प्याज और दो मीडियम साइज़ का टमाटर। तो सबसे पहले हम परवल का स्किन अलग कर लेंगे। तो एक प्लेन नाइफ़ की हेल्प से, मतलब जिस नाइफ़ में दांत ना हो, एकदम प्लेन हो, उससे इस तरह से देखिए इनका जो स्किन है ऐसे साफ़ कर लेंगे। ये बहुत ही ईजिली हो जाते हैं और बहुत जल्दी भी। अब इनके दोनों किनारे कट कर लेंगे। ये देखिए बिल्कुल साफ़ हो गए। इसी तरह से मैं एक परवल और आपको साफ़ करके दिखाती हूँ। ये बहुत जल्दी भी हो जाते हैं और देखने में काफ़ी सुंदर भी लगते हैं और जो भी इनमें कचरा वगैरह होते हैं सभी साफ़ हो जाते हैं। तो इसी तरह से बाकी का परवल भी साफ़ कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी परवल को अच्छे से साफ़ करने के बाद साफ़ पानी से धोकर इनको सूती कपड़ा से पोंछ लिए हैं। आलू को भी छील करके अच्छे से धो लिए हैं और सूती कपड़ा से पोंछ लिए हैं। अब इनको कट कर लेंगे। तो एक परवल में दो भाग करेंगे। उसके बाद इस तरह से देखिए पतला पतला स्लाइस कर लेंगे। तो ये लंबा लंबा रहते हैं ना, तो देखने में सब्जी अच्छी लगती है, लेकिन आप चाहें तो इनके छोटे पीसेज भी कर सकते हैं। तो इसी तरह से बाकी का सारे परवल को हम काट लेंगे। तो देखिए सभी परवल को हम काट करके रख लिए। अब आलू को कट करेंगे। तो आलू को एक आलू में दो भाग करेंगे और जैसे परवल को काटे थे पतला पतला स्लाइस लंबा लंबा, ऐसे आलू को भी काट लेंगे। आप चाहें तो आलू को भी छोटे पीसेज में काट सकते हैं, लेकिन जब परवल आप छोटे पीसेज में काटिएगा तब आलू को भी छोटे पीसेज में काटिएगा, ऐसे सब्जी देखने में अच्छी लगती है। इसी तरह से दूसरा आलू भी काट लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों आलू और परवल हम अच्छे से काट करके रख लिए। इधर प्याज और टमाटर को भी मैं पतला पतला लंबा लंबा ही स्लाइस करके रखी हुई है। देखिए अभी इनको साइड में रखेंगे और चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे। गैस ऑन करके इसमें डालेंगे चार बड़ा चम्मच सरसों का तेल। तेल को हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कटे हुए परवल। परवल को हाई फ्लेम पर उलट पलट करते हुए तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इन पर गोल्डन स्पॉट न पड़ जाए। तो परवल को फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम या लो नहीं करिएगा, नहीं तो इनमें से पानी रिलीज होने लगेगा। तो इनको हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, परवल बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये देखिए इन पर गोल्डन स्पॉट पड़ गया है। तो बस परवल को इतना ही फ्राई करना है। अब हम इनको एक बर्तन में निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। अब उसी बचे हुए तेल में डालेंगे तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच जीरा और साथ ही में डाल देंगे स्लाइस किया हुआ प्याज। प्याज को कुछ सेकंड तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे जब तक कि प्याज का कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज का कलर हल्का सा चेंज हो गया है। तब हम इसमें डाल देंगे कटे हुए आलू और प्याज और आलू को अब हम एक साथ फ्राई करेंगे दो से तीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। आप चाहे तो आलू को अलग से फ्राई करके ले सकते हैं, लेकिन प्याज के साथ आलू भी फ्राई हो जाएंगे और प्याज भी अच्छे से फ्राई हो जाएंगे और सब्जी जल्दी भी बनेगी। तो देखिए फ्रेंड, दो से तीन मिनट हो गए मुझे मीडियम फ्लेम पर आलू और प्याज को फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तब हम इसमें डाल देंगे कुछ सूखे मसाले।
आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। और इस बात का ध्यान रखें, हम लोग हरी मिर्च भी डाले हैं। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। लो फ्लेम पर इन मसालों को एक मिनट तक भूनेंगे, बार बार चलाते हुए, मिक्स करते हुए। तो ऐसे ही नहीं छोड़ दीजिएगा, नहीं तो मसाले नीचे एक ही तरफ से जल जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक मिनट हो गया है और आप देख सकते हैं मसाले बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। तो एक बार और अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डाल देंगे स्लाइस किया हुआ टमाटर और साथ ही में डाल देंगे फ्राई किए हुए परवल, स्वाद अनुसार नमक और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम सब्जी को लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो आलू हमारे फ्राई करते समय 25% तक कुक हो गए हैं और बाकी का 75% कुक नहीं हुए हैं। तो जैसे जैसे टमाटर पकते जाएंगे, अपना पानी रिलीज करते जाएंगे, इससे हमारा आलू बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। अब हम ढक करके इनको 10 मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। बीच बीच में ढक्कन हटा हटा करके चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे और चेक करते रहेंगे ताकि सब्जी नीचे जले नहीं। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे टमाटर पक रहे हैं वैसे वैसे अपना पानी रिलीज करते जा रहे हैं। इससे हमारे आलू बहुत ही अच्छे से पक जाएंगे। तो इनको अच्छे से चला दिए, मिक्स कर दिए। अब हम फिर से ढक देंगे और ढक करके सब्जी को पकाएंगे। तो टोटल 10 मिनट हो गए मुझे इनको लो फ्लेम पर पकाते हुए। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सुपर टेस्टी सुपर डिलीशियस परवल आलू की सब्जी बन के रेडी है। तो एक बार पहले आलू को चेक कर लेते हैं अच्छे से पके हैं कि नहीं। तो इस तरह से दबा करके देख लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू पूरी तरह से मैश हो जा रहे हैं। इसका मतलब हमारे आलू बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए ना, बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी हमारी परवल आलू की सब्जी बन के तैयार है। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जिनको भी इस तरह से बना करके सर्व करेंगे सब लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे, सबको बहुत ही पसंद आएगी। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। आप इसे रोटी, पराठा, पूरी या फिर चावल दाल के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो क्योंकि ये सूखी सब्जी है तो आप इसे टिफ़िन के लिए भी बना सकते हैं या फिर कहीं सफ़र में जा रहे हैं तब भी इस सब्जी को बना करके ले जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, बनाएं, खाएं, खिलाएं और फिर मुझे बताएं कैसी बनी है। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।